नमस्कार, बहुत स्वागत व्यूअर्स आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Coffee Par Kurukshetra. मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। ये वो प्रोग्राम जहां बातें बिल्कुल खुल्लम खुल्ला होती हैं, सब कुछ बताते हैं जो कहीं और आप सुनते रहिए। आज बात योगी जी की होगी, लेकिन योगी जी के साथ साथ होगी साठ चालीस चालीस साठ। सोचिए जरा मैंने क्या कहा, साठ चालीस चालीस साठ। ऐसा है, योगी जी थे कानपुर में, कानपुर में होना उपचुनाव, दस सीटों पर उपचुनाव होना। तो वहां योगी जी से अपने पार्टी के लोगों के बीच में बात कर रहे थे, एक ने खड़ा होकर के पूछा, योगी जी हम अयोध्या क्यों हार गए? बोले बाद में बताऊंगा, तुम ये बताओ तुम ये सीसामऊ कानपुर की सीट क्यों हारे थे? पहले दो हज़ार बाईस में हार गए थे, उससे पहले भी हार गए थे, उससे पहले भी हार गए थे, ले जीतते क्यों नहीं हो? किसी ने कहा साहब यहाँ चालीस परसेंट मुसलमान है, वोट नहीं मिलता हमको, हम कैसे जीतेंगे? उन्होंने कहा रामपुर में साठ परसेंट मुसलमान है, रामपुर तो हम जीत गए थे। अब ये बात तो पते की है, साठ परसेंट मुस्लिम आबादी वाला रामपुर बीजेपी जीत सकती है, तो चालीस परसेंट वाली शहर को जीतने में, कॉन्स्टिट्यूंसी को जीतने में क्या दिक्कत है? और इसी के साथ जब योगी जी का सबसे ताज़ा बयान जो चर्चा में है, सबसे ज़्यादा आग लगा हुआ बयान हो, क्या है? बटोगे तो कटोगे। अब बटोगे तो कटोगे को जोड़िए चार साठ चालीस चालीस साठ से, और यहां से बनता है हमारा आज का प्रोग्राम। तो शुरुआत करते हैं आपको मिलवाने से प्रदीप सिंह जी से। सर बहुत स्वागत है आपका। विनोद अग्निहोत्री जी हमारे साथ। आज आप कुछ उदास हैं क्या?
नहीं, मैं क्यों उदास होऊंगा भाई?
अच्छा लगा मुझे ऐसा। नहीं हंस दिए ना हम सब, बस इसलिए।
हाँ हाँ, मैं हंस रहा हूँ। मैं तो शेर मैं तो शेर भी सुनाऊंगा आपको, ऐसी बात नहीं।
रामकृपाल जी हमारे साथ, सर बहुत स्वागत आपका। आप शेर सुनिए, शेर सुनेंगे सर, पहले मेरा वाला सुन लीजिए, ठीक है।
हाँ
तो आज प्रोग्राम में, में ये सीसामऊ की बात हो रही है, अब जंग है सर, जंग,
तो सब सीसामऊ मेरा कानपुर शहर का है, मैं उसी शहर से हूँ।
क्या बात है, क्या बात है। तो आज ये रामपुर मॉडल भी समझना है और सीसामऊ मॉडल भी समझना है सर, कि जिंदा रहना है तो हालात से डरना कैसा, जंग लाजिम हो तो लश्कर नहीं देखे जाता। आपके सामने चुनौती कितनी, अब जब जंग है ही तो लश्कर कितनी बड़ा, कितना बड़ा है, उसके पास क्या क्या ताकत हथियार है, क्या सोचना, जंग है तो है, लड़ो फिर। और ये चुनाव भी दरअसल ऐसा ही है। अब ये जो दस उपचुनाव में सर मैं गलत तो नहीं हूँ, शायद सबसे टफ सीट यही है बीजेपी के लिए, सीसामऊ।
नहीं, सबसे टफ सीट तो मिल्कीपुर है,
चले उसको मान लें, मिल्कीपुर को
करहल भी है,
करहल भी है।
करल है मिल्कीपुर तो
करहल तो मतलब
करहल है, हाँ।
मतलब ये डेमोग्राफी वाइज जो है मेरे ख्याल से एक बहुत टफ चैलेंज पोज करती है बीजेपी को।
टफ टफ सीटों में एक सीट ये भी है, ये
इरफान इरफान सोलंकी यहाँ, हाँ बेस ऐसे कह लें, इरफान सोलंकी यहाँ से सांसद विधायक थे, अब सांसद वो जेल चले गए, सात साल की जेल।
उसके पहले उसके पहले उनके पिताजी होते थे, इरफान सोलंकी के पिताजी भी यहाँ से एमएलए होते थे।
ओ तो पूरी पॉलिटिकल लीनिएज है उनकी, तो मतलब एक दबदबा है, पूरा होल्ड है।
हाँ, उनके फादर थे हाजी, उनका मतलब अच्छा नाम था हाजी सोलंकी करके, वो भी थे कुछ।
हम्म
तो वो पहले वो होते थे विधायक, उन, उनकी मौत के बाद जब उनका इंतकाल हो गया तो उनके बेटे हैं।
बेटे हो गए, और ये बेटे जो हैं ये दंगाबाजी में गए जेल, सात साल की जेल होगी, तभी इसलिए यहाँ पर जो है वो उपचुनाव हो रहा है।
उपचुनाव
अब सर ये बटेंगे तो बटोगे तो कटोगे, उस वक्त चर्चा हुई थी, और उसके बाद अब ये आज चालीस साठ साठ चालीस, मतलब क्या है मोदी जी का मैसेज, क्या है?
योगी जी।
माफ कीजिएगा योगी जी का।
ऐसा एक पुरानी फिल्में सभी लोगों ने, हम सभी लोगों ने देखी होंगी, उसमें आजकल जिस तरह से फिल्म दिखाते हैं वो होता नहीं है। हीरो हीरोइन पेड़ के इर्द गिर्द चक्कर लगा के गाना गाते थे।
हम्म।
उस समय जो है गले मिलना भी अश्लील माना जाता था।
हाँ, दो फूल आ जाते थे।
हाँ।
<laughs>
<laughs> तो योगी जी उस जमाने के नेता नहीं है।
अच्छा,
जो बात है खुल्लम खुल्ला, हाँ बिल्कुल, कि जो सच्चाई है वो आपके सामने है, उसको दबा के छिपा के लिफाफे में लपेट के चद्दर में लपेट के बोलने से कोई फायदा नहीं है।
हमारी तरह।
जब साफ साफ एक समाज कह रहा है कि जो इनको हराएगा उसी को वोट देंगे, तो उस उसमें छिपाने वाले तो कोई, ये सार्वजनिक बात है, कोई ऐसा नहीं कि बंद कमरे में उन्होंने तय किया और बात कहीं से लीक हो गई और वो खुलेआम कहते हैं।
हम्म हम्म
आप पूछने जाइए, काम कैसी कर, कर रही है सरकार, बहुत अच्छा कर रही है, आपको इसका लाभ मिला, उसका लाभ मिला, उसका हाँ मिला, वोट किसको देंगे? योगी को नहीं देंगे, बीजेपी को नहीं देंगे। तो आपके पास चारा क्या है? अगर आप एक कॉन्स्टिट्यूंसी में जहां 40% आबादी ये कह रही, मतदाता ये कह रही कि हम तो इनको वोट देंगे ही नहीं किसी हालत में, तो आपके डेवलपमेंट का, आपके बाकी काम का, सामाजिक समरसता के स-, जो का संदेश है, उन सब का कोई असर नहीं है। चुनाव है, वोट किसको देंगे वहां तय, ये किसको देंगे ये तय नहीं है, किसको नहीं देंगे ये तय है।
हम्म
तो जो बाकी बचे हैं 60, उनसे सवाल है कि भाई आ-, हम सब लोग चुनाव कवर सब लोग कर चुके हैं, जाते हैं, ये मुस्लिम बहुल सीट है, कितने परसेंट है?
साठ।
40% है, 45%। कभी आपने सुना कि हिंदू बहुल सीट है?
हिंदू तो बहुलता में है ही
<laughs> हिंदू बहुल सीट ही ज्यादातर है,
हाँ,
केवल एक्सेप्शन के लिए मुस्लिम बहुल सीटें भाई, जब जहां 50% से ज्यादा किसी की भी आबादी हो जाए तो वो उस वो ये ए, एक किताब है आ, आ, कास्ट, केवल इतना ही नाम है, कास्ट है, वो जेएनयू के प्रोफेसर ने लिखी है।
राइट राइट राइट।
तो वेस्टर्न यूपी का उन्होंने उदाहरण दिया है कई, कि कहा जाता है कि ये जाट डोमिनेंट सीट है, तो उन्होंने परसेंटेज वाइज बताया किस कास्ट के कि, कितने परसेंट वोट है, तो उन्होंने कैसे जाट डोमिनेंट हो गई सीट ये, ये कोई होता है ये ठाकुर डोमिनेंट है, ये ब्राह्मण डोमिनेंट सीट है, तो इस, इस तरह से उन्होंने कहा उसका मतलब ये होता है कि वो साधन से संपन्न लोग हैं,
यादव डोमिनेंट है या
अच्छा,
वोट देते ही नहीं हैं, वोट दिलवाते भी हैं और वोट देने से रोकते भी हैं, इसलिए डोमिनेंट कही जाती है।
ओके, ये आपने नई बात आप तो बताई हमको आज।
हाँ, तो इस, इसलिए जो है उन्होंने कहा कि कभी आपने सुना है किसी इलेक्शन कवरेज में किसी ने कहा हो कि ये दलित डोमिनेंट सीट है?
हाँ,
हाँ, भाई जो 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 रिजर्व सीट है वहां वहां तो वो डोमिनेट है ही, मतलब ये तो संविधान मान रहा है, आपका कानून मान रहा है, फिर भी ऐसी बात नहीं होती, क्योंकि उस तरह की एकता नहीं है, उस तरह का प्रभाव नहीं है, उनके पास उस तरह की सोशल कैपिटल नहीं है जो सवर्णों के पास है, मुसलमानों के पास है, और ओबीसी में कुछ जातियों के, कुछ जो बड़ी जातियां हैं उनके पास है, दलितों में, अति पिछड़ों में नहीं है।
सच में नहीं बोलते, ठीक कह रहे हैं। हम्म हम्म जो खुद एक रहे, जो जो खुद खुद तो एक रहेंगे ही रहेंगे, बाकी वोट भी इन्फ्लुएंस करेंगे।
हाँ हाँ, ये, ये एक लंबे समय तक था वेस्टर्न यूपी में जाट दलितों को वोट नहीं देने देते थे।
ओके,
एक महिला के दो बेटे थे, एक बेटे को मार दिया गया, दूसरे बेटे को पोलिंग स्टेशन लेके गई, इसको भी मार देना, भले ही वोट देगा ये।
अच्छा,
मायावती मुख्यमंत्री बनी है तब ये बदलाव शुरू हुआ है वेस्टर्न यूपी में।
हम्म
तो देखिए ये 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 सब हमारे राजनीतिक जीवन की, भारतीय समाज की सच्चाइयां हैं। उसको छिपा कर रखने से, दबा कर रखने से वो सच्चाई नहीं बदलने वाली।
ठीक है। तो योगी जी कह रहे हैं कि भाई चालीस तो मुझे वोट देगा नहीं, बाकी तुम साठ समझ लो, तुम्हें क्या करना है।
हाँ, साठ अगर तुम बढ़ जाओगे तो वो चालीस वाले जीत जाएंगे।
हम्म हम्म
तो मतलब ये है कि आप बहुमत में हैं फिर भी हार जाएंगे।
हम्म
तो तय कर लीजिए, अगर आपको लगता है कि हमको हार जाना चाहिए तो हार जाइए।
अब यो अखिलेश जी ने कहा ये तो कम्युनल अपील है, बटोगे तो कटोगे, ये तो डरा रहे हैं।
भाई अखिलेश जी को तो कहना, उनको तो सबसे ज्यादा डर तो उन्हीं को है कि अगर एक हो गए, ये ये जो है साठ है या चालीस है, जो भी जितने भी है, समस्या तो वही भाई। पश्चिम बंगाल में क्या कहा जाता है कि कभी नहीं आ सकती बीजेपी। कितने परसेंट मुसलमान हैं? तीस परसेंट। सत्तर परसेंट हिंदू है, फिर भी बीजेपी को हिंदू पार्टी कहा जाता है, फिर भी हार जाती है, इसलिए कि हिंदू बटे हुए हैं, उस तरह से वो पॉलिटिसाइज नहीं है, राजनीतिक रूप से नहीं सोचते।
हम्म ठीक है सर, मैं एक एक चीज मैं बताना भूल गया व्यूअर्स को, आप नीचे हमारे देख भी रहे होंगे, आ, आप आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं इस वक्त, जितने मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं अभी, आप अपने कोई कमेंट्स हो या कोई सवाल हो, आ, कोई सुझाव हो तो अभी ज़रा आप सोशल मीडिया उठाइए, ट्विटर एक्स पर जाइए और हैशटैग Coffee Par Kurukshetra at IndiaTV news dot IndiaTV news ये आपको डालना है। मैंने अपना फ़ोन हाथ में लिया हुआ है, मैसेजेस में लगातार चेक कर रहा हूँ, आपका कोई बेहतरीन मैसेज होगा मैं यहाँ अपने मेहमानों के बीच में रखूंगा, कोई आपका इनसे प्रश्न भी होगा तो वो भी पूछेंगे लाइव अपने आपके टीवी पर। आप टीवी पर मुझे देखिए, मैं फ़ोन पर आपको पढ़ रहा हूँ। ठीक जी सर। अब ये बात हुई सीसामऊ टू रामपुर, योगी जी ने कहा कि भाई तुम रामपुर जीतते हो, साठ परसेंट मुसलमान है, सीसामऊ क्यों नहीं जीतते?
रामपुर जीते हैं, पिछला उपचुनाव जीते हैं, आम चुनाव हार गए, हाँ, लेकिन उपचुनाव जीते, हाँ जीते, बाई इलेक्शन जीते, और आजमगढ़ का बाई इलेक्शन भी जीते थे।
उपचुनाव जीते, आम चुनाव, हाँ दो दो हजार बाईस हारे थे, बाईपोल बाई इलेक्शन जीते, लोकसभा का भी बाई इलेक्शन जीते, हाँ, और ये सदर सीट है, शहर की सीट है,
आजमगढ़ भी जोड़ दीजिए क्योंकि आजमगढ़ यादव और मुस्लिम बाहुल्य है, तो वो भी उतना बाई इलेक्शन और जनरल इलेक्शन फर्क यही होता है।
यस आजमगढ़ भी जीते थे।
बाई इलेक्शन में जो रूलिंग पार्टी होती है उसको एक स्वाभाविक एज होता है, किसी भी जगह आमतौर पर अगर सरकार के खिलाफ बहुत गुस्सा ना हो तो आमतौर पर बाई इलेक्शन में स्वाभाविक एज होता है। और दूसरा क्या होता है बाई इलेक्शन, जो तंत्र का जो प्रभाव होता है ना, वो बाई इलेक्शन में ज़्यादा प्रभावशाली होता है।
ऐसा क्यों?
लिमिटेड होता है, स्टेट गवर्नमेंट की मशीनरी पूरा चुनाव कराती है। जनरल इलेक्शन में आपको 80 की 80 सीटें देखनी है, 403 सीटें देखनी है, फोर्सेस डिवाइडेड होती हैं, सेंट्रल फोर्सेस आती हैं, चुनाव आयोग बहुत डायरेक्ट मॉनिटरिंग करता है, बहुत सारे फर्क होते हैं बाई इलेक्शन में। एक दूसरा ये भी होता है बाई इलेक्शन में कि लोगों की मानसिकता भी होती है कि भाई अब जो पार्टी सरकार में है, विधायक से हमें दस काम लेने हैं रोजमर्रा, तो उसी को जिताओ जो सत्ता में है।
हाँ, ये बात सही है, करेक्ट।
एक साइकोलॉजी होती है। तो बाई इलेक्शन थोड़ा सा अगर सरकार के खिलाफ बहुत गुस्सा नहीं है तो आमतौर पर हमेशा रूलिंग पार्टी का एज होता है। इसलिए ज़्यादातर आप बाई इलेक्शन की हिस्ट्री देखिए तो रूलिंग पार्टी वहाँ हावी रहती है, जीतती है। लेकिन अगर सरकार के खिलाफ बहुत गुस्सा हो तब लड़ाई अच्छी होती है। और उसमें कई बार अब जैसे कई बार कैंडिडेट के खिलाफ हो जाता है। अब घोसी का जो बाई इलेक्शन हुआ था इसी, हाँ है, तो वो
हाँ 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 बिल्कुल, चौबीस इलेक्शन से
दारा सिंह चौहान वाला
दारा सिंह चौहान, वहाँ कैंडिडेट से नाराजगी थी दारा सिंह चौहान से, क्यों दारा सिंह चौहान बार बार इधर से उधर, उधर से इधर करते रहे।
पहले दारा सिंह चौहान
और जिस तरह से प्रदीप जी ज़्यादा उसकी व्याख्या अच्छी करते हैं कि उनको जिस तरह भेजा गया था बीजेपी में और फिर बीजेपी में लिया गया, तो उसका जनता ने सबक दिया। तो कुल मिलाकर के जो अब जो दस सीटों का बाई इलेक्शन है, ये दस सीटों का बाई इलेक्शन योगी जी के लिए के पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए, जो जिस पर हम लोग बहुत चर्चा कर चुके हैं अपने इसी कार्यक्रम में, दिल्ली और लखनऊ के बीच में जो रस्साकसी रही, वो बहुत जरूरी है। उसके नतीजे पांच सीटें एनडीए के पास थी।
हमें तो सुन रहे थे सर्वाइवल स्टेज से पार हो गई बात अब।
नहीं लड़ा
सर्वाइवल का तो सवाल नहीं है, लेकिन प्रतिष्ठा का सवाल।
नहीं, मैं मैं जो कह रहा हूँ प्रतिष्ठा आप कह लीजिए ज्यादा सोफिस्टिकेटेड वर्ड है, और उसको मैं सर्वाइवल कहता हूँ क्योंकि वो
प्रतिष्ठा चले,
नहीं नहीं, सर्वाइवल का तो मतलब होता है कि हार जाएंगे तो हटा दिए जाएंगे।
वो नहीं तो अब अब ये मानेंगे क्या वो दिल्ली वाले?
हम्म,
अभी तो उन्होंने जैसा हम लोग उसमें कहते थे भाई बाई इलेक्शन से पहले कोई चेंज नहीं होगा, अभी लोग कहते थे बाई इलेक्शन तक, तो उसके बाद बाई इलेक्शन के नतीजों नतीजों फिर से शुरू ना हो जाएं।
वो चर्चाएं फिर से शुरू ना हो जाएं या मतलब हाँ,
और अगर अगर मान लीजिए, चूंकि सब कुछ कभी काल्पनिक है, नतीजे आए नहीं है, अगर बीजेपी लूज कर गई अपनी जीती हुई सीटें, मान लीजिए दस में से अगर
हम्म, पांच अपनी है ना इनकी,
तीन अपनी है, दो एलाइज की
पांच एनडीए की हैं,
सॉरी तीन अपनी है, दो दो
है।
एनडीए के पांच है, एनडीए के पांच है, पांच समाजवादी पार्टी की है, तो फिर वो चर्चा शुरू हो जाएगी।
अलग के,
हटे ना हटे वो अलग बात है, लेकिन चर्चा शुरू हो जाएगी। जो विरोधी खेमा है वो फिर शुरू हो जाएगा। फिर केशव प्रसाद मौर्य कहेंगे संगठन से सरकार, सरकार से संगठन बड़ा है, मतलब इस तरह की बयानबाजी शुरू हो जाएगी।
इसलिए एक एक सीट घूम रहे हैं योगी जी
तो एक एक सीट घूम रहे हैं, पूरी जिम्मेदारी इनकी है।
ना। मैं इसलिए सर मैं इसलिए लेकर आना चाह रहा था चालीस साठ साठ चालीस वाली बहस पर। आ, ये तो एक दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज का कंपैरिजन हो गया रामपुर और मुसलमान, ये तो एक बात है।
सीसामऊ का
मैं इसके जरिए yogi adityanath का यूपी के मुसलमानों के साथ क्या है नाता, क्या क्या रिश्ता है, मतलब ये ये रिश्ता जैसे मुझे याद आ रहा है अभी बड़े उल्टे सीधे बयान देते रहते हैं, मुस्लिम क्लेरिक हैं बरेली वाले जो हैं वो,
वो आला हजरत के जो वो हैं तौकीर रजा साहब,
हाँ हाँ जी हाँ जी, तौकीर रजा, तौकीर रजा ने कह दिया था कि कुछ एक मामले छोड़ दिए तो बाय एंड लार्ज yogi adityanath राजधर्म का पालन करते हैं।
उन, उस उन जैसे व्यक्ति से ये बयान आना बड़ी
तो उसके पहले जरा थोड़ी बैकग्राउंड और देख लीजिए ना, तौकीर रजा भागे घूम रहे थे, उनके खिलाफ वारंट निकली हुई थी, राजधर्म तो ये भी
तो राजधर्म अपनाया जा रहा था। <laughs>
ठीक से अपनाया जा रहा था,
इसलिए अपनाया जा रहा था।
खैर, तो मतलब वो डर है, वो मैं अगर कहूँ क्या बिल्कुल नफरत है या नहीं योगी जी को लेकर के कोई एक तबका मुसलमानों का सॉफ्ट भी है जिसको दिखता है कि नहीं यार ये आदमी कम से कम मतलब जो वो चुनाव वुनाव में जो कुछ होता है लेकिन काम तो हमें हमारे लिए भी बढ़िया ही कर रहा है ना।
मैं देखिए, एक तबका जिसको आप खास करके महिलाओं का तबका जो है, अब मैं उसको बहुमत संख्यक नहीं कह सकता कि बहुत सारी महिलाएं एकदम सॉफ्ट है, लेकिन एक जो खास करके जो अपराधियों से जो त्रस्त रहा है तबका, वो देखिए अपराधी अपराधी होता है, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे हिंदू हो, उसका उसका शिकार जो है आम जनता होती है, तो उसमें जरूर एक वो है। अदरवाइज इन जनरल मुस्लिम कोई बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो, बहुत ज़्यादा उदार हो, मुझे नहीं लगता ऐसी कोई, मतलब मुझे इस तरह की कोई स्टडी मेरे पास नहीं है, लेकिन ये ज़रूर माना जाता है कि कुछ अब जिससे सरकारी योजनाएं जितनी हैं उनकी सबकी तो उसके लाभार्थी वर्ग में तो सारे शामिल हैं उसमें, और चाहे उसमें शामिल आप उसमें पिक एंड चूज कर भी नहीं सकते, कोई भी सरकार ये नहीं कर सकती कि ये स्कीम खाली हिंदुओं के लिए है या ये मुसलमानों के लिए है।
सर लोग बड़े कठिन कठिन सवाल पूछ देते हैं, ये बताऊंगा आपको।
तो बता ही दीजिए।
सिलेबस से बाहर करना हो बस।
<laughs> बताता हूँ। हाँ सर,
नहीं नहीं, मैंने कहा कि मेरा भी मौका है
हाँ सर आप, अरे सर आपका
वो है ना कि मुद्दतें हो गई हैं, चुप रहते, कोई कोई सुनता तो हम भी कुछ कहते। तो नहीं, आपने एक जो सवाल अभी किया, मैं आपको एक छोटा सी बात बता रहा हूँ।
तो योगी जी और मुस्लिम के मुसलमान,
जो गोरखनाथ मंदिर है उसमें जो बहुत दुकानें हैं उसमें तक ज़्यादातर मुसलमानों की दुकानें हैं, और जो वहाँ पे दवा और ये सब करते हैं, जो मतलब मुफ्त दवाएं बांटी जाती हैं आते हैं, उसमें मुसलमान चूँकि वहाँ आसपास की आबादी में ज़्यादा हैं, मतलब अपना जैसे वहाँ है, तो सबसे ज़्यादा वो बेनिफिशियल रहते हैं, बाकायदा उनको देखा जाता है सब कुछ। और हालांकि कहना नहीं चाहिए, योगी जी भी जानते हैं, कहीं से भी उस मंदिर में किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता।
हम्म
आम नागरिक की सेवा में, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो कोई भी तबका हो। जो वोट पड़ा था, पता चला कि उस इलाके का जो आया डिटेल में, तो पता चला कि माइनॉरिटी का कोई भी वोट उनको नहीं मिला, वहां भी नहीं मिला।
जी हाँ, वहां भी नहीं मिला।
मैं ये कह रहा हूं, देखिए दो चीज होती है, जब आप, वही बात होती है ना कि दो तरह का इंसान होता है, हम भी हैं। एक, जब आप किसी पोजीशन में बैठे हैं, किसी पार्टी का मुख्यमंत्री के रूप में हैं, एक आपका ह्यूमन एंगल होता है। वो ह्यूमन एंगल चाहे योगी का हो चाहे मोदी का हो, वो कहीं से भी उनके किसी भी डीएनए में किसी से नफरत वाली बात नहीं है, कहीं भी नहीं।
रही जो प्रदीप जी ने कहा, सच्चाई देखिए ये है, योगी जी वो सब बोल गए हैं जो अब तक बिना बोले इशारों में आज़ादी के बाद से जो अब तक होता रहा है। आज़ादी के बाद की राजनीति क्या रही है देखिए,
और इतनी साफ साफ किसी ने नहीं कही।
नहीं बता रहा हूं आपको मैं। पहले तो आप नहीं, सरदार पटेल ने कहा था, हाँ हाँ, वो वही लखनऊ में जो कहा था, हाँ, चौबीस घंटे में आपका दिमाग कैसे बदल गया।
सरदार पटेल ने कहा था लखनऊ के झंडे वाला पार्क में सभा में, उसका वीडियो है अभी भी। हाँ, उन्होंने कहा था कि भाई कल रात तक तो कह रहे थे कि अलग देश चाहिए, रात भर में कैसे हृदय बदल गया, क्या हो गया?
<clears throat> तो मैं ये कह रहा था,
अच्छा।
तो ये मत समझो कि हम बेवकूफ हैं।
तो मैं ये कह रहा था कि देखिए, उसके आज़ादी के बाद की जो राजनीति पूरी रही है इस देश में, चाहे जो भी पार्टी रही, वो पार्टी हमेशा एक्सेप्ट जनसंघ, वो पार्टी हमेशा ये क्या करती रही कि ये जो 20 परसेंट पच्चीस परसेंट के करीब माइनॉरिटी मतलब है, अब आप उसको 60 कहीं कहीं कह लें, लेकिन ओवरऑल जो है वो 20 से 25 परसेंट है। वो सारी पहले तो कांग्रेस ही थी, उसका था कि इसको पकड़ के रखो, रेस्ट जो 80 परसेंट है ये तो डिवाइड होगा ही, वो कास्ट में डिवाइड होगा, किसी तरह जातियों में डिवाइड होगा, फलाना में होगा।
जी।
और दलित जो था, जो कांग्रेस का कोर वोटर था, वो कांग्रेस के साथ था। तो जिसको कहते हैं ना कि कोई भी पार्टी की जो कोर स्ट्रेंथ होती है, गुठली, गुठली आप मजबूत रखो, आम बन जाएगा।
हम्म।
गूदे जो वो टहलते रहते हैं वो आप पर आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश में ही होता रहा, गूदे जब मायावती की गुठली पर दोनों का बीएसपी और एसपी का जो कोर स्ट्रेंथ होती थी 20 से 22 परसेंट, बीजेपी की 25 परसेंट के करीब अब हुई है। तो जब से 2014 से क्या हुआ, जो अलग चीज हो गई, जो ये पॉलिटिकल पार्टीज अपोजिशन की जो सोचती थी कि हिंदू तो बट ही जाएगा, वो मोदी के समय में आने के बाद से उसमें एक एकता हो गई कहीं न कहीं से, और चाहे जिन कारणों से रही हो, वो एकता हो गई। और नतीजा क्या हुआ कि जैसे 80 परसेंट आपने परती छोड़ दिया था कि इसको तो क्या खेती करनी है, यही 20 परसेंट पकड़े रहो और चुनाव जीतते रहोगे। वो समीकरण बदला 2014 में, 14 में बदला। और देखिए 14 के बाद वही मैं कह रहा हूं कि 14, 17, 19, 22 लगातार ये चीजें रही।
सत्रह, उन्नीस, बाईस।
लेकिन अभी जो चुनाव हुआ, इस चुनाव में पहली बार ऐसा हुआ कि जो ओबीसी का एक बड़ा तबका होता था और थोड़ा सा हरिजनों का, वो कहीं ना कहीं से किन्हीं, अब वो कारण छोड़ दीजिए कि रिजर्वेशन रहा, वो तो अलग बात है, वो इधर आ गया।
हाँ, कारण वो हो गया, अलग बहस है, वो अलग चला गया। हम्म।
अब ओपनली क्या हुआ है कि बीजेपी इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रही है। क्या कारण है, जैसा कि कई बार योगी जी जो है खुल करके उस बात को कह रहे हैं कि जो चीजें थी, यानी वो साफ साफ इस बात को कह रहे हैं कि जो 2014 से जो जो जनसंघ के समय से था कि हिंदुओं एक हो जाओ, नहीं तो संकट आने वाला है।
हम्म।
मानी ये अपीजमेंट की पॉलिटिक्स के खिलाफ वो खुलेआम ये बात कर रहे हैं, रिस्क ले रहे हैं।
ये बात ये बात करते हैं सर।
बाकी लोग अंदर से सब वही जानते हैं और हमेशा से वो राजनीति होती रही है।
नहीं नहीं, ये तो एक पॉलिटिकल सच्चाई हुई कि भाई बीजेपी को मुसलमान का वोट नहीं मिलता, तो बीजेपी या योगी जी अगर ये कह रहे हैं कि भाई ये चालीस वाले मुझे नहीं देंगे तो तुम साठ वाले सोचो, तुम साठ वाले अगर मुझे जिताना चाहते हो तो तुम ही जिता सकते हो। ये तो पॉलिटिकल करेक्टनेस है, इसमें कोई मतलब पॉलिटिकल सच्चाई है। लेकिन जो वो बटो, उन्होंने क्या कहा था,
बटोगे
बटोगे तो
बटोगे तो
तो कटोगे।
कटोगे,
कटोगे, बटोगे तो कटोगे, उसके
हाँ,
एक रहे हुए तो नेक रहोगे।
मायने केवल पॉलिटिकल तो नहीं थे ना सर, वो तो
नहीं नहीं, वो संदर्भ आपको देखना पड़ेगा। संदर्भ उन्होंने लिया बांग्लादेश का और कहा भी कि जो गलती बांग्लादेश में हुई वो यहां नहीं होनी चाहिए, कि अगर आप एक रहते तो आपकी ये दुर्दशा न होती जो बांग्लादेश में हो रही है।
यस।
तो इसलिए जो है आप एक नहीं सौ घटनाएं उठाकर देख लीजिए, डायरेक्ट एक्शन डे उठाकर देख लीजिए। गोपाल पाठा को याद कीजिए, गोपाल पाठा ना होते तो कलकत्ता में कितने हिंदू बचते, ये आज अनुमान लगाना भी मुश्किल है। तो इसलिए बड़ी सीधी सी बात है कि एकता में शक्ति है। अगर आप अपने को एक मानते हैं तो एक रहिए,
पर ये तो सर दो समुदायों को जब पिचिंग अगेंस्ट अगेंस्ट टुगेदर नहीं हो, ईच अदर नहीं है, तुम एक हो जाओ वो तो एक है।
तो वो एक हो गए तो आपको तो एक होना ही पड़ेगा। ये आप नहीं कह सकते कि उनको एक हो जाने दो तुम बटे रहो। दूसरा मतलब
नहीं, मैं मैं कह रहा हूं वो एक है, लेकिन तुम्हारे लिए खतरा क्यों है? मैं बीजेपी के लिए खतरा मान सकता हूं, बीजेपी को वोट नहीं मिलेगा, बीजेपी हारेगी।
नहीं नहीं, ए, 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 साठ के लिए खतरा ऐसे है जो जो माफिया राज था, जो मुलायम सिंह यादव अखिलेश यादव के समय जो राज था, वो उसी साठ के लिए खतरा था।
वो साठ के लिए खतरा कैसे है?
नहीं, लेकिन इसमें मेरे थोड़ा
जो
ना
चलिए
जो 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 जमीन कब्जा हुई या लड़कियां उठाई गईं, मेरठ का उदाहरण मैं कई बार दे चुका हूं, आज फिर बता रहा हूं। बड़े व्यापारिक घराने की एक लड़की को मुसलमानों ने मेरठ के उठा लिया, एक महीने बाद वापस किया। उनका उनकी पहुंच जो है लखनऊ तक थी, सरकार, मुख्यमंत्री, मंत्री सबके यहां। कहा गया कि चुप रहो। फिर कुछ महीने बाद उन्होंने शादी तय की, तीन दिन पहले फिर उठा लिया। कहा गया कि अगर एफआईआर कराओगे तो जिंदा बचोगे इसकी गारंटी नहीं है। एक डीजीपी, एक्स डीजीपी उत्तर प्रदेश के, आपके प्रोग्राम में भी आ चुके हैं, एक कार्यक्रम के दौरान ऑफ the record उन्होंने कहा, जब अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बने थे उसके कुछ महीने बाद की बात, कि स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है पुलिस वालों को कि यादव और मुसलमान के खिलाफ एफआईआर नहीं लिखी जानी है।
और अगर मजबूरी हो जाए एफआईआर लिखने की तो गिरफ्तारी नहीं होनी।
इसका उल्टा भी एक था कि
तो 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 आप इससे अंदाजा लगा लीजिए किस तरह से शासन चल रहा था। ये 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 माहौल बना क्यों? आ, आप याद कीजिए शाहबानो को, मुस्लिम तुष्टिकरण की बात तो जनसंघ के जमाने से कर रही है, उस समय क्यों मुद्दा बन गया? तो एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट होता है, प्रस्थान बिंदु आता है। जो राष्ट्रपति ने कहा एनफ is enough,
हम्म
कि और बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप के बर्दाश्त की एक सीमा होनी चाहिए।
तो राष्ट्रपति के बोलने के बाद और हो गए कांड, चार कांड और हो गए, तो मतलब वो भी मतलब एक
खैर वो तो
तो मतलब उनके उनके बयान का ये मतलब थोड़ा था कि वो बोल बोल देंगे और रुक जाएगा।
अलग नहीं, मतलब ये नहीं भाई का जो खैर राष्ट्रपति का बयान है उस पर अलग चर्चा हो सकती है कि वो बयान कब आया, क्यों आया, कैसे आया, <laughs> ये भी एक सवाल है।
लेकिन ये ये जो राजनीति चली है उन्नीस सौ सैंतालीस से अपीजमेंट की, कि कुछ भी करो कुछ भी करें उनको बचाने की कोशिश करो, आतंकवाद में पकड़े जाएं तो आप छोड़ दें। इलाहाबाद हाईकोर्ट का जजमेंट है
मैं केवल
कि भाई आज आप उनको जो है उनका उनके खिलाफ मुकदमा वापस ले रहे हैं, कल उनको पद्मश्री दे दीजिएगा। तो जहां और वो सब कन्विक्ट हुए। तो आतंकवाद जैसे मामले में भी अगर आप देखेंगे कि धर्म क्या है तो खतरा किसके लिए है?
ठीक है सर
तो उस, उ, उ,
अच्छा, इसमें मेरा मेरा मेरा, मेरा भी थोड़ा सा सबमिशन अलग है। देखिए, जो जिन माफियाज की बात की जा रही है उन माफियाओं ने अकेले साठ वालों को ही परेशान नहीं किया, उन चालीस वालों को ही परेशान किया।
हाँ उसमें तो
अतीक अहमद ने अधिकतम उसके जो पीड़ित थे वो तो मुसलमान ही थे। अपराधी के लिए ये नहीं होता कि मुसलमान जमीन मैं नहीं लूंगा और हिंदू के लिए लूंगा, वो तो जो जमीन कीमती है और जो चीज उसके है वो उसके लिए प्राथमिकता होती है। और जैसे प्रदीप जी ने उदाहरण दिया, मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कल्याण सिंह की सरकार के जमाने का।
जी।
एक मंत्री थे, अब मैं नाम नहीं लूंगा, वो एक इंस्पेक्शन करने गए मुजफ्फरनगर में और इंस्पेक्शन करके वो फैक्ट्री सील करा दी उन्होंने। और उसके बाद वो मालिक को बुलाया तो मालिक ने आप बताइए साहब गलती क्या हो गई? बोले गलती कुछ नहीं हो गई, वो वो तुम्हारे यहाँ वो लड़की बड़ी सुंदर थी उसको भेज दो। और दोनों ही साठ के अंदर थे, साठ वाले ही थे, मंत्री जी भी और वो फैक्ट्री मालिक भी। उसने हाथ पैर जोड़े, साहब ये न करो हमारी बेटी ऐसी है। तो वो आपकी बेटी ऐसी होगी, मेरे लिए थोड़ी। तो उदाहरण हर तरह के हैं, बाद में वो फिर कैसे निपटा मामला वो अलग कहानी है। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये कोई जरूरी नहीं है। वो लड़की व्यापारी की उठाई गई होगी, उठाने वाला मुसलमान होगा, ठीक है। अब अभी जैसे आजकल तो माहौल ये बन गया है कि एक ही जैसी घटना में अगर अपराधी एक वर्ग का है और पीड़ित दूसरे वर्ग का है तो दंगा हो जाएगा, अगर एक ही वर्ग के तो दंगा नहीं होगा।
तो उसका कारण <clears throat>
और मैं तो अखबारों में रोज ऐसी घटनाएं जिसमें एक ही वर्ग के तो कहीं कोई रिएक्शन नहीं होता, दूसरे वर्ग का होते ही रिएक्शन हो जाता है।
सौरभ जी,
तो माहौल ऐसा बन गया, ऐसी ऐसी अवधारणा बन गई।
योगी जी को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था, बटोगे तो बटो बटाई नहीं देना
मुझे नहीं हिसाब से नहीं देना चाहिए,
माहौल ऐसा बन गया।
चाहिए।
मुझे लगता है नहीं देना चाहिए था।
अरे अरे भाई, माहौल ऐसा बन गया है का क्या मतलब होता है?
एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे हुए व्यक्ति को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था।
इस देश इस देश का बंटवारा किस आधार पे हुआ?
अब बंटवारा तो हुआ है मुस्लिम राष्ट्र और सेकुलर राष्ट्र के आधार पर, हिंदू और मुस्लिम राष्ट्र के आधार पर नहीं हुआ था।
अब चलिए खैर उस पर नहीं, लेकिन अभी आप जो कह रहे थे सौरभ जी, दो शब्द आपने सुने होंगे बहुत पहले से भी, बीजेपी के आने के पहले, एक एम वाई, एक डीएम, ये शब्द क्या थे?
एम भाई तो सब समझते हैं मुस्लिम यादव,
डीएम
दलित मुस्लिम,
दलित
दलित मुस्लिम। तो ये ऐसा ऐसा नहीं है कि पहली बार योगी के मुख्यमंत्री बनने के पहले से ही ये चीजें बहुत खुलेआम होती रही हैं।
मीम भीम।
मुसलमान यम तो है ही है, अब देखिए बिहार में भी है, लेकिन वहां वाई लग गया और यहां मायावती ने डी लगा दिया। ये राजनीति होती रही है। तो योगी जी कोई नई बात नहीं कर रहे हैं, बस मेरा नहीं नहीं खैर
अरे भाई, योगी जी के बयान को आज आप चर्चा कर रहे हैं, जरा उमा भारती जी के बयान उठा के देख लीजिए उस दौर के भाषण कितने एग्रेसिव भाषण होते थे।
नहीं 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 मैं ये नहीं कर रहा हूं, नहीं नहीं विनोद एक मिनट, उसी बात पर आ रहा हूं।
वो भी पॉलिटिकल लीडर थी, मैं उनकी
दूसरी चीज ऐसा नहीं नहीं जैसा ये आप लोग जो ये कह रहे हैं ना कि ये दस विधानसभा के उपचुनाव को लेकर के योगी ये सब बात कर रहे हैं, जी नहीं, योगी अगर ये दसों विधानसभा चुनाव हार जाए तो भी योगी का कद बीजेपी में कम नहीं हो सकता।
क्यों?
मैं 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 बता रहा हूं इसलिए कि बीजेपी का जो कोर इशू है, जो उसके डीएनए का है, उससे अगर उससे कोई डेविएट नहीं हो सकता। एल के आडवाणी ने एक जमाने में कहा था कि हम विचारधारा की राजनीति करते करते अब पराकाष्ठा पर पहुंच गए हैं, अब हमें कंप्रोमाइज करना चाहिए, उसके बाद घुस गए। और ये जब से आया कि बीजेपी अपनी विचारधारा पर सबसे पहले अडिग रहेगी, उसके बाद से इनको सफलता मिली है। तो मैं क्यों लेकर आऊं, सरकार रहे या जाए, आप ये भी देख लीजिए कि वैकल्पिक सरकार, कल को मान लीजिए कि आज मोदी जी इस्तीफा दे देते हैं या छह महीने बाद दे देते हैं, what will happen?
Modi ji दे रहे हैं
नहीं नहीं, मैं मान लो ये सरकार ये, ये सरकार नहीं होती है, एक संभावना आप कल्पना कर लीजिए, कोई एंकर पार्टी दो ही शर्तों पर इस देश में पांच साल का शासन हो सकता है।
एक, एक, एक संभावना की बात कर रहे हैं,
अगर एक एंकर पार्टी 200 के आसपास होगी, वो सिर्फ दो पार्टियां हो सकती हैं, या तो कांग्रेस होगी या बीजेपी होगी।
सही,
तो मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव फेलोर को सोच करके कि आज बीजेपी नहीं होगी। और एक बात इसने विनोद जी ने जो कही थी कि बाई इलेक्शन जो होते हैं हमेशा वो सत्ता पक्ष फेवर हो जाते हैं। मैं आपको बताऊं, 2019 के पहले, जस्ट पहले तीन इलेक्शन हुए थे उत्तर प्रदेश में, कैराना, फूलपुर, गोरखपुर, और तीनों बीजेपी हार गई थी।
राइट, सही बात।
हार गई थी।
जबकि सत्ता बीजेपी की थी।
हम्म।
ऐसा नहीं होता है कि सत्ता होती है, लेकिन वही 19 में और तमाम लोग जितने ब...
इसमें तो बीजेपी का ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा खराब है।
नहीं नहीं जितने बड़े वो रहे ना, सारे लोग बैठते रहे, हम लोग बहस में सब आते थे। समाजवादी पार्टी के फूलपुर कैराना गोरखपुर दिखा दिया है, झांकी है, मतलब जैसे 19 में ख़त्म हो जाएगी। 19 का रिजल्ट आया बिल्कुल उल्टा था। तो ये बाई इलेक्शन योगी बहुत आगे की बात कर रहे हैं, जो बीजेपी के लोग खुल करके नहीं कह पाते हैं, हमेशा लल्लो चप्पो वाले चीज़ों में। अब मैं मानता हूं कि समाज में ऐसा नहीं, मैं कोई योगी का समर्थक नहीं हूं इस समय, मैं ये कह रहा हूं कि जो बातें ऑलरेडी समाज में है, बच्चा बच्चा जानता है, और जो आज से नहीं बहुत पहले से, अगर डीएम कहना ठीक है कि दलित और मुस्लिम, अगर एमवाई कहना ठीक है कि यादव लालू ने खुलेआम कहा था कि मैंने तुमको चाहे लाख गलतियां की हों, लाख कानून तोड़ा है, तुमको आवाज़ तो दी।
हम्म।
याद है आपको, लालू ने ही कहा था। तब मैंने कहा था कि पेट और नाक, लालू जी अब पेट पर नहीं, पेट पेट का हवाला देते हुए नाक की बात कर रहे हैं कि हमने तुमको जबान दी, और मैंने कहा कि ये नाक जीत जाएगी। जब बिहार में चुनाव हो रहा तब भी मैंने कहा था।
सर ठीक है,
तो ये जो चीज़ें हैं, मेरा ये कहना है कि योगी कोई बहुत बड़ी बात नहीं, योगी जी खुलेआम बात कर रहे हैं,
वो ही कह, वो कह रहे हैं जो सब जानते हैं,
अरे भाई
सब जानते हैं,
ठीक है।
आप दूर क्यों जा रहे हैं?
सब जानते हैं,
पूरा लोकसभा चुनाव मुस्लिम आरक्षण को ध्रुवीकरण बना के लड़ा गया।
लड़ा गया।
प्रधानमंत्री जी के हर भाषण में मुस्लिम आरक्षण जिक्र था, था ही नहीं था।
नहीं नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि योगी कोई नई बात नहीं कर रहे हैं।
तो क्या हम मुसलमानों को आरक्षण नहीं देने देंगे, दलित पिछड़ों का हक छीन के उनको नहीं देने देंगे?
तो
तो क्या था? तो, तो उस है?
नहीं ये लेकिन एक डिग्री ऊपर है ना सर, बटोगे तो कटोगे थोड़ा सा और ऊपर है
हाँ, भाषा नहीं, मैं, मेरे हिसाब से तो नहीं देना चाहिए था एक उनको, लेकिन अब जो हम सब लोग मान रहे हैं कि भाई वो रियलिटी बोल रहे हैं, तो लेकिन मैं मेरे हिसाब
भाई ये तो सभी लोग कहेंगे ना कि हम लोग तो एक, हम लोग तो नहीं नहीं, हमारे यहाँ कहा जाता है अनेकता में एकता।
रियलिटी बोल रहे हैं भाई, बंटवारे के समय भी ऐसे तमाम इलाके हैं जो हिंदू बहुल थे और वहां हिंदुओं ने जो है मुसलमानों के साथ
से तो नहीं देना चाहिए था।
सर।
वोट दिया या वोट नहीं किया।
सवाल सवाल ये है ना कि ये बात आज वो जो जिसको आप साठ कह रहे हो या हिंदू एक, एक डेमोग्राफी जो पॉपुलेशन है एक, एक जगह की, उसके बीच रेजोनेट करना चाहिए ना। कर, करेगा क्या? मतलब हम उस बंटवारे से जोड़ दें उसको, हम बांग्लादेश से जोड़ दें, वो परिस्थितियां हमारे यहाँ नहीं है ना अब हैं।
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
कौन जानता था बांग्लादेश में ये हो जाएगा।
ये आ, आप आप बताइए 1936 में आप कह सकते थे वो परिस्थितियां थी?
<laughs>
परिस्थिति बनाई जाती है। जब मुस्लिम लीग ने ये कहना शुरू किया कि आप कोई भी मांग हमारी मान लीजिए, हम पहली बात तो हमारी कोई मांग अंतिम नहीं है, ये आज की और अभी की मांग है। दूसरा, हम हिंदुओं के साथ रह ही नहीं सकते, हमको अलग देश चाहिए। और आज आप क्या देख रहे हैं, पश्चिम बंगाल में एक विधायक कह रहा है कि यहां शरिया लागू हो चुका है, ये इस्लामी जो है जगह हो गई है, जिला हो गया है।
तो ये शुरुआत है।
तो, तो लागू हो गया क्या वहां? लागू तो नहीं हुआ ना। ऐसे तो अरे बहुत सारे बयान तो बहुत सारे बयान दूसरे भी आते रहते हैं इसी तरह के कि ये हिंदू राष्ट्र है।
भाई भाई लागू तो कर दिया ना, भीड़ ने लागू कर दिया ना वो।
रोज एक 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 एक, एक महात्मा जी जो है हर कथा में हिंदू राष्ट्र बता रहे हैं, तो है क्या हिंदू राष्ट्र?
तो उसको जस्टिफाई करने की कोशिश मत करो यार। ये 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 देश बहुत, बहुत बड़ी यंत्रणा से गुजर चुका है।
हाँ, लेकिन इसका मतलब दोबारा उस यंत्रणा से गुजरे क्या?
हाँ बिल, बिल्कुल वो वो परिस्थितियां बन रही हैं,
नहीं तो आप इससे तो गुजरेगा, फिर परिस्थितियां बना देंगे आप। भाई एक एक बाबा जी तो एक बाबा जी तो
परिस्थितियां बना देंगे, वो कह रहे परिस्थितियां बन रही हैं।
नहीं बन क्या रही, जैसे एक विधायक का आपने नाम दे दिया कि विधायक ने कह दिया, एक बाबा जी तो रोज हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं, तो कह रहे नाम क्या हिंदू लिखना शुरू करो।
बन रही हैं, बिल्कुल बन रही हैं।
अब, अब जो है कह रहे हैं, खुलेआम कह रहे हैं, तो क्या बन गया क्या हिंदू राष्ट्र?
देखिए <clears throat>
तो फिर जैसे वो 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 नहीं नहीं हिंदू राष्ट्र संवैधानिक रूप से हिंदू बाहुल्य राष्ट्र होना, हिंदू नहीं नहीं हिंदू बाहुल्य होना और हिंदू राष्ट्र होना दोनों अलग चीजें हैं।
हिंदू राष्ट्र तो है ही, बन गया क्या मतलब? संवैधानिक रूप से बनाने की कोई जरूरत ही नहीं है।
एक कॉन्स्टिट्यूशनल,
देखिए कुछ जाति, मैं बताऊं आपको एक चीज देख लीजिए, चाहे जो कुछ भी रहा हो, बांग्लादेश में जो कुछ भी हुआ, ये तो मानेंगे ना, दिखाई दे रहा है कि हिंदुओं के मकान जलाए गए, मंदिर जलाए गए। तो एक बार हमारे देश की एक सबसे बड़ा जो विपक्ष का नेता है, हिंदू शब्द अंत तक नहीं निकला और एक हफ्ते के बाद कांग्रेस की एक रिलीज जारी होती है, उसमें कहा जाता है कि माइनॉरिटीज का ध्यान रखा जाए। एक हफ्ता लग गया और आप देख लीजिए कि कोई नहीं बोला।
कब की बात है, क्या मतलब कॉन्टेक्स्ट?
ये ये बांग्लादेश,
अच्छा बांग्लादेश वाला चौक, तो राहुल गांधी ने नाम नहीं लिया
बांग्लादेश का, बांग्लादेश में आप नहीं नहीं मैं कहता हूं कि ऑफिशियल किसी बार पार्टी का बताइए मुझे जहां कहा हो, और इसमें आप ताजुब करेंगे सीपीएम जैसी पार्टी, नहीं नहीं सी, देखिए सीपीएम जैसी पार्टी ने कहा, उसमें हिंदू शब्द
और मोदी जी कह रहे हैं मैंने जो बाइडेन से बातचीत में भी जिक्र किया हिंदुओं का, बांग्लादेश हिंदुओं का।
हाँ
उल्लेख आया। अब आप सोचिए कि जो पार्टी जाति और धर्म को मानती ही नहीं है, रिलीजन ओपियम, वो पार्टी सीपीएम जैसी मार्क्सिस्ट पार्टी मतलब ये कहती है कि हिंदुओं की रक्षा की जाए।
क्योंकि वो रियल सेकुलर पार्टी है।
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन जो आपके बाकी देश में है, जो कांग्रेस और आपका इंडिया अलायंस है, वही उसके मुंह से
नहीं नहीं इसलिए मैं कह रहा हूं वो आइडियोलॉजिकली कमिटेड सेकुलर पार्टी है कि एक वोट भी हो
बिल्कुल
कुछ नहीं निकला।
तो हम साथ हैं।
बकवास है। डॉक्टर लोहिया की एक छोटी सी किताब है कि बंटवारे के गुनहगार।
हाँ,
उस समय तक कम्युनिस्ट पार्टी का विभाजन नहीं होता, सीपीआई और सीपीएम नहीं बनी
नहीं नहीं उनकी
ठीक है,
थी। उन्होंने कहा सीपीआई जिहादी तत्वों की इंक्यूबेटर है
वो तो लोहिया जी का एंटी, वो तो लोहिया जी का एंटी कम्युनिज्म जो है,
और दुनिया भर में आप देख लीजिए जहां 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 जो है वो मुस्लिम और गठजोड़ हुआ है जिहादी तत्वों का, वो आपको साफ नजर आएगा।
लोहिया जी का एंटी कम्युनिज्म जो एक थॉट प्रोसेस था,
आप आप मुझे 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 एक मुसलमान बताइए जो कम्युनिस्ट होने के बाद जिसने अपने धर्म को छोड़ दिया हो या अपने धर्म से अलग हो गया हो या उसके रीति
कोई नहीं,
सबसे बड़े तो जिन्ना साहब थे।
रिवाज से अलग हो गया हो,
अच्छा
जिन्ना कितने बड़े मुसलमान थे जिन्होंने देश बंटवा
मुस्लिम नहीं है।
वो कम्युनिस्ट नहीं थे।
दिया, उन्ना तो ना नहीं कम्युनिस्ट, लेकिन ना तो कुरान पढ़ते थे वो, ना नमाज ना, ना नमाज पढ़ते थे, और वो सारे काम करते जो एंटी इस्लामिक जिन्ना साहब सब जानते हैं।
अरे सरदार जी, सरदार जी जो थे सीपीएम के, हरकिशन हरकिशन सिंह सुरजीत, देखिए योगी जी इस समय लोहियावाद, कट्टर लोहियावादी हैं। लोहिया जी का एक नारा था, सच कहना अगर बगावत है तो समझो हम भी बागी हैं।
हम्म।
अब ये ना कहिए लोहिया जी, योगी जी कट्टर लोहियावादी हैं, एक कोटेशन ले लेना अलग बात है।
नहीं नहीं मैं, अरे मैं अरे नहीं वही कोट मेरा नहीं नहीं अरे वो नहीं कह रहा हूँ मैं
लोहिया का सो, सोच, लोहिया कभी ये नहीं कहते कि बटोगे कटोगे।
अरे एक बात बताइए, हिंदू एकता, हिंदू एकता जो जिसके प्रयास योगी जी कर रहे हैं या मोदी जी चुनाव में हमेशा कहते
मैं लाइट मूड में कि अगर ये अपनी एक बात,
हाँ, वो हिंदुत्व
रहते हैं, नहीं नहीं, क्या क्या ये एक मिराज है? इम्पॉसिबल
नहीं, इम्पॉसिबल तो नहीं है, उसी की कोशिश है। हम तो कह रहे हैं बाकी बीजेपी क्या कह रही है, जनसंघ क्या कह रही है, आरएसएस क्या कह रहा है, प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं, योगी जी क्या कह रहे हैं, सब छोड़ दीजिए। सिर्फ एक आदमी को याद कीजिए जिसने इस देश का संविधान बनाया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उनकी किताब है, लिखा हुआ है, ऐसा भी नहीं है कि कहीं बोल दिया किसी ने सुन लिया गलत कोट कर दिया, कि हिंदू मुसलमान कभी एक साथ रह ही नहीं सकते।
तो रह रहे हैं, अभी तो रह ही रहे हैं।
वो नहीं नहीं सुनिए तो नहीं, वो वो, वो उन्होंने कहा कि अगर आप ये आबादी का जो है लेन देन नहीं करेंगे
वही रख गए बना के संविधान।
उनकी किताब है पाकिस्तान पार्टीशन ऑफ इंडिया,
तो हमेशा परमानेंट समस्या रहेगी ये।
मे बी उस टाइम पर, उस टाइम पर जो प्रोपोर्शन थे
नहीं, लेकिन लेकिन अंबेडकर को हम लोग बड़ा सेलेक्टिव कोट करते हैं।
नहीं उनकी एक बुक है, पूरी बुक है।
अंबेडकर ने जो फिर हिंदुओं के बारे में जो लिखा है वो भी कोट करना चाहिए।
सर उस समय पॉपुलेशन का proportion फिर डिफरेंट था ना, आज से बहुत डिफरेंट था ना।
फिर रिडेंस ऑफ the Hinduism पूरा पढ़िए, खाली हम सेलेक्टिव कोट करते हैं अंबेडकर
हैं?
उस वक्त बंटवारे के समय, सैंतालीस के समय पॉपुलेशन का प्रोपोर्शन बड़ा डिफरेंट था।
को।
कितनी आबादी मुसलमानों की थी, कितनी हिंदुओं की थी, आज वो अलग है ना,
नहीं नहीं बहुत नहीं नहीं प्रोपोर्शन डिफरेंट नहीं था, बिल्कुल नहीं था।
सेम था।
हाँ, लगभग एक आध परसेंट का कम ज्यादा आप कह सकते हैं।
सौरभ जी एक वाक्य मैं और कहूँगा, उसके बाद कुछ नहीं कहूँगा। एक बात आप समझ लीजिए, हिंदू मुसलमान छोड़ दीजिए, पूरी दुनिया में एक चीज़ आप देखिए, मेजॉरिटी जिस भी देश की जो है उसकी एक कल्चरल आइडेंटिटी पर जब खतरा आता है तो एक होते हैं।
हम्म
वो पूरी दुनिया में उठा के देख लीजिए, आप जर्मनी को देख लीजिए, फ्रांस को देख लीजिए, नीदरलैंड को देख लीजिए।
अग्रीड अग्रीड अग्रीड, मगर वो खतरा रियल होना चाहिए।
तो मेरा ये कहना है, नहीं नहीं
अगर कोई केवल खतरा जता रहा है तो
नहीं नहीं नहीं, ऐसा
नहीं नहीं खतरा रियल
नहीं होगा
दुनिया में मुझे एक उदाहरण बताइए जहां मुस्लिम आबादी ज्यादा हो गई हो और वो देश जो है नॉन मुस्लिम था और नॉन मुस्लिम रहा हो।
सर। चलिए सर, ये इसके अब क्योंकि समय कम है, ये जिस पर हम लोग बहस आगे कर सकते हैं।
अब शेर तो सुन लो।
सर नहीं, अभी आऊंगा शेर, शेर आप क्लोजिंग में दीजिए ना, टाइम कम है, लेकिन मैं कुछ सवाल, कुछ सवाल नहीं आ ही गए, कुछ सवाल मंगाए थे लेकिन व्यूअर्स कहेंगे धोखा दे रहे थे, मैंने बिल्कुल नहीं।
अच्छा अच्छा अच्छा, मुझे लगा मुझे आप क्लोजिंग पे आ गए इसलिए मैं।
जैसे हेमंत जी ने सवाल पूछा सर, बहुत खतरनाक सवाल है, बहुत ही खतरनाक है। पूछ रहे हैं, will it be politically wise to shift Yogi ji in central politics before 2027 like Khattar ji? 27 के विधानसभा चुनाव से पहले योगी जी को सेंटर में ले जाना चाहिए, खट्टर से खट्टर जी को तीसरे चुनाव से पहले ले गए और किसी और को मुख्यमंत्री बना दिया। और Yogi ji has the potential to counter anti incumbency like Shivraj Chauhan.
नहीं नहीं, बिल्कुल आराम से एंटी इनकम्बेंसी का सामना करने की स्थिति में है। मुझे नहीं लगता कि उनको सेंटर में ले जाया जाएगा।
सवाल बहुत अच्छा था। हाँ
बहुत अच्छा सवाल है।
बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन मेरा ये कहना है कि देखिए, हम लोग इस पर कमेंट, पार्टी अपने हिसाब से, पार्टी कोई ख़त्म नहीं होने जा रही है।
सवाल अच्छा
पार्टी ये देखती है, झंझावत आते हैं सब कुछ, लेकिन दो चीज़ें हैं। मोदी तीन बार प्रधानमंत्री बन चुके, उत्तर प्रदेश में दो बार योगी आए, ये ऐसे रिकॉर्ड हैं। पहले अगर कोई आता भी है तो इस रिकॉर्ड को तोड़े, और नहीं तो मैं बताऊं आपको कि जैसे सतहत्तर के बाद ढाई साल मोरारजी देसाई बने थे, उसके बाद ख़त्म हो गए।
ठीक है,
हो सकता है कि ढाई साल दो साल कोई और आ जाए, तो जैसे इंदिरा गांधी लौट के आई थी थम्पिंग मेजॉरिटी से, मैं यही कह रहा हूं, एंकर पार्टी कोई बने।
ये फिर आएंगे सर। ठीक है, मयंक उपाध्याय पूछ रहे हैं 2024 के चुनावी नतीजों से बीजेपी ने क्या सीखा? ये तो एसए वाला जवाब है, लेकिन शॉर्ट में नहीं दिया जा सकता।
एक लाइन में तो नहीं हो सकता।
ये लंबा चौड़ा जवाब है।
फिर भी कोई अगर मूट पॉइंट कोई अगर आप बताना चाहें, क्या सीखा बीजेपी?
मूल पॉइंट ये है कि बीजेपी को अपने कार्यकर्ताओं, अपने नेताओं पर भरोसा रखना चाहिए, आयातित लोगों पर कम से कम निर्भरता होनी चाहिए।
नहीं, एक, एक सिर्फ एक आदमी ने मेरी नज़र में सीखा है, सार्वजनिक बयान के आधार पर कह रहा हूं, अंदर पार्टी में क्या हो रहा है मुझे नहीं मालूम, और वो योगी जी है कि अपनी जो आइडियोलॉजी है उस पर रहो, राष्ट्रवाद और हिंदुत्व, इसको छोड़ोगे तो फिर
एक सवाल, अच्छा ओके, तो किसी और ने सीखा भले ना सीखा, योगी जी ने ही सीख लिया। ऑलराइट सर, आखिरी बस आप बस सर क्लोजिंग का समय बस शेयर हो जाए बस आपका।
नहीं, इसका मतलब इसका शेर, चलिए उसूल, ये बिल्कुल जो प्रदीप जी ने कहा है वो उसी को सूट करता है शेर हमारा। उसूलों पे जहां आंच आए टकराना जरूरी है, उसूलों पे जहां आंच आए टकराना जरूरी है, जो जिंदा हो तो फिर जिंदा नजर आना भी जरूरी है।
हाँ, तो नजर आना जरूरी है
तो ये इन्होंने कहा ना प्रिंसिपल्स को मत छोड़िए, तो वो
एक लाइन और मैं भी कह दूं उस पर, हम ही बदनाम हो गए मिर्जा, वरना दुनिया में क्या नहीं होता।
सर। <laughs> बहुत बढ़िया सर। सर बहुत आज का मुझे लगता है काफी रोचक रहा हमारा प्रोग्राम, और जब प्रदीप जी और आपकी दोनों की थोड़ी होती है तो और अच्छा लगता है।
हमारी, हमारी खाली।
<laughs>
होती है कि करवाते हो।
<laughs>
<laughs>
बहुत शुक्रिया प्रदीप जी, विनोद जी, बहुत धन्यवाद आपको, राम जी बहुत शुक्रिया सर आप आए प्रोग्राम में।